जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SP classes पर। अगर आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को नहीं दबाया है तो बेल आइकन को दबा दें, क्योंकि इससे हमारा जो भी वीडियो अपलोड होगा उसकी इन्फॉर्मेशन आपके यहाँ पहुँच जाएगी। अगर आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। आज हम सामान्य ज्ञान के बारे में पढ़ने जा रहे हैं जो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में भारत के अलावा 15 अगस्त को ही स्वतंत्रता दिवस किस देश में मनाया जाता है? तो किस देश में मनाया जाता है? कोरिया में। कोरिया में भी 15 अगस्त को ही स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा देश है जो आज तक किसी का गुलाम नहीं हुआ है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वह कौन सा देश है जो आज तक किसी का गुलाम नहीं हुआ है? तो नेपाल देश है, वह आज तक किसी का गुलाम नहीं हुआ है। अगला क्वेश्चन है, विश्व में कुल कितने देश हैं? तो विश्व में कुल कितने देश हैं? तो एक सौ पंचानवे देश हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व की सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है? तो कौन सी है विश्व में सबसे बड़ी मस्जिद? अलम या इराक में है यह सबसे बड़ी मस्जिद। अगला क्वेश्चन है, विश्व का किस देश में कोई भी मंदिर नहीं है? विश्व का किस देश में कोई भी मंदिर नहीं है? तो सऊदी अरब में। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो प्रशांत महासागर विश्व का सबसे बड़ा महासागर है। अगला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे कठोर कानून वाला देश कौन सा है? तो सबसे कठोर कानून कहाँ पर है? सऊदी अरब में है। कहाँ पर? सऊदी अरब में। अगला क्वेश्चन है, विश्व की सबसे बड़ी दीवार कौन सी है? तो विश्व की सबसे बड़ी दीवार कौन सी है? Great of great wall of China, चीन की दीवार है सबसे बड़ी दीवार। अगला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे बड़ा वेतन किस राष्ट्रपति को मिलता है? सबसे अधिक वेतन किस राष्ट्रपति को मिलता है? तो अमेरिका के राष्ट्रपति को सबसे अधिक वेतन मिलता है। अगला क्वेश्चन, ऐसा कौन सा देश है जहां के डाक टिकट पर उस देश का नाम नहीं आता है? तो ग्रेट ब्रिटेन का डाक टिकट पर उस देश का नाम नहीं आता है। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारत का राष्ट्रीय पुष्प कमल है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो पाँच सितंबर को शिक्षक शिक्षक दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, जापान का परमाणु बम कब गिराया गया था? तो जो जापान का परमाणु बम है वह कब गिराया गया था? तो सन 1945 में यह जापान का परमाणु बम गिराया गया था। अगला क्वेश्चन है, विश्व युद्ध कब लड़ा गया था? तो जो विश्व युद्ध है वह कब लड़ा गया था? तो 1914 से 1918 ईस्वी में।
अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रगान जन गण मन के रचयिता कौन थे? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसने लिखा है जन जनगण मन? तो श्री रविंद्रनाथ टैगोर जी ने, टैगोर जी भारत के राष्ट्रगान जन गण मन के रचयिता हैं। अगला क्वेश्चन है, विख्यात महाकाव्य महाभारत के रचयिता कौन थे? तो महाभारत के रचयिता कौन थे? तो वेदव्यास जी, श्री वेदव्यास जी महाभारत के रचयिता थे। अगला क्वेश्चन है, किन दो स्थानों के बीच हिमसागर एक्सप्रेस चलती है? तो जो हिमसागर एक्सप्रेस है वह किन दो स्थानों के बीच चलती है? तो जम्मू से कश्मीर तक। अगला क्वेश्चन है, जनरल किस सेना का एक अधिकारी पद है? तो किस किस सेना का है? तो थल सेना का एक अधिकारी पद है जनरल जनरल। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में पवित्र तीर्थ स्थल अमरनाथ स्थित है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अमरनाथ कहाँ पर स्थित है? तो जम्मू एवं कश्मीर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, विख्यात पर्यटन स्थल गुलमर्ग भारत के किस क्षेत्र में स्थित है? तो गुलमर्ग किस क्षेत्र में स्थित है भारत के? तो कश्मीर में यह पर्यटन स्थल स्थित है। अगला क्वेश्चन है, रेल पथ के नैरो गेज की चौड़ाई कितनी होती है? तो जो नैरो गेज की चौड़ाई है वह कितनी होती है? दो से छः। अगला क्वेश्चन है, किस देश को उगते हुए सूरज की भूमि कहा जाता है? तो किस देश को कहा जाता है उगते हुए सूरज की भूमि? तो जापान देश को कहा जाता है उगते हुए सूरज की भूमि। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शहर मध्य प्रदेश की राजधानी है? तो सबको तो पता ही होगा कि मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है, तो नहीं है पता तो हम बता देते हैं कि मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शहर अफगानिस्तान की राजधानी है? तो कौन सा शहर है अफगानिस्तान की राजधानी? तो काबुल। जो काबुल है वह अफगानिस्तान की राजधानी है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शहर जापान की राजधानी है? तो जापान की राजधानी क्या है? तो टेक्यो टेक्यो टोक्यो जापान की राजधानी है, टोक्यो। अगला क्वेश्चन है, किस जानवर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किस जानवर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है? तो ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष में महात्मा गांधी का जन्म हुआ था? तो किस वर्ष में हुआ था? तो सन अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था महात्मा गांधी जी का जन्म। अगला क्वेश्चन है, रेल पथ के मीटर गेज की चौड़ाई कितनी है? तो मीटर गेज की चौड़ाई कितनी है रेल पथ के? तो एक मीटर।
अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो एशिया महाद्वीप विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो इसका आंसर होगा रूस। रूस विश्व का सबसे बड़ा देश है। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे लंबा पशु कौन सा है? तो विश्व का सबसे लंबा पशु जिराफ है। क्या है? जिराफ। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? तो ऊंचा पर्वत शिखर एवरेस्ट है। कौन सा है? एवरेस्ट। भारतीय गणराज्य के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो कौन थे भारतीय गणराज्य के प्रथम राष्ट्रपति? श्री राजेंद्र प्रसाद जी भारतीय गणराज्य के प्रथम प्रधानमंत्री जी थे। अगला क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तेनजिंग नोर्गे और एडमंड हिलेरी। एडमंड हिलेरी यह माउंट एवरेस्ट पर चलने वाले प्रथम व्यक्ति थे। अगला क्वेश्चन है, कारगिल कस्बा किस राज्य में है? तो जो कारगिल कस्बा है वह किस राज्य में है? तो वह जम्मू एवं कश्मीर में है। अगला क्वेश्चन है, पानीपत का प्रथम युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था वह किस किस के बीच में हुआ था? तो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। अगला क्वेश्चन है, अजमेर किस सूफी संत से संबंधित है? तो अजमेर तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती से संबंधित, सूफी संत से संबंधित है अजमेर। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल राजा ने धार्मिक संप्रदाय दीन ए इलाही की स्थापना की थी? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दीन ए इलाही की स्थापना कौन सी राजा ने की थी? तो अकबर ने की थी इसकी स्थापना। अगला क्वेश्चन है, मानसून हवाएं कौन सी होती हैं? तो जो मानसून हवाएं होती हैं तो वह कौन सी होती हैं? तो वर्षा ऋतु की हवाएं होती हैं मानसून हवाएं। अगला क्वेश्चन है, रूस में साइबेरिया पूरे विश्व में किस लिए प्रसिद्ध है? तो किस लिए प्रसिद्ध है साइबेरिया रूस में? तो इसकी अत्यधिक ठंडी जलवायु के लिए यह पूरे विश्व में प्रसिद्ध है साइबेरिया। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर सबसे बड़ा वृत्त है। तो पृथ्वी पर सबसे बड़ा वृत्त कौन सा है? तो भूमध्य रेखा है। किस भारतीय नेता को भारत का लोहे पुरुष के नाम से जाना जाता है? तो कौन से नेता हैं? तो श्री सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को भारतीय लोहे, भारत का लोहे पुरुष के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, कन्याकुमारी में रॉक मेमोरियल को किसकी स्मृति में समर्पित किया है? तो किसकी स्मृति में समर्पित किया है? शैल स्मारक को किसकी स्मृति में समर्पित किया है? तो स्वामी विवेकानंद की स्मृति को में समर्पित किया है। अगला क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग किस शहर में स्थित है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जो जलियांवाला बाग है वह किस शहर में स्थित है? तो अमृतसर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी, तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है। अगला क्वेश्चन है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो यह नारा किसने दिया था? जय जवान जय किसान, तो लाल बहादुर शास्त्री जी ने जय जवान और जय किसान का नारा दिया था। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध उद्धरण सरकार जनता की, जनता द्वारा जनता के लिए किसने दिया था? तो अब्राहम लिंकन के द्वारा है। जनता, सरकार जनता की, जनता द्वारा जनता के लिए यह किसने दिया? तो अब्राहम लिंकन ने दिया है। अगला क्वेश्चन है, बोध गया किस धर्म से संबंधित है? तो जो बोध गया है तो वह बौद्ध धर्म से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सिख धर्म के संस्थापक तो गुरु नानक देव सिख धर्म के संस्थापक थे। अगला क्वेश्चन, भारत में सबसे पहली रेलगाड़ी कब चली थी? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अनेक बार एग्जाम में भी यह आ चुका है कि भारत में पहली, सबसे पहली रेलगाड़ी कब चली थी? तो 16 अप्रैल उन्नीस अठारह सौ तिरपन को चली थी। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे लंबी सड़क है। तो भारत में सबसे लंबी सड़क है तो जीटी रोड। कौन सी? जीटी रोड। अगला क्वेश्चन है, भारत सर्वाधिक भारत का सर्वाधिक शिक्षित राज्य है। तो कौन सा है भारत का सर्वाधिक शिक्षित राज्य? तो केरल। अगला क्वेश्चन है, शरीर के किस अंग में यूरिया बनता है? तो किस अंग में बनता है? लीवर। लीवर में बनता है यूरिया। अगला क्वेश्चन है, इंकलाब जिंदाबाद का नारा सर्वप्रथम किसने दिया था? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो सरदार भगत सिंह ने इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था। अगला क्वेश्चन है, भारत का सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? तो कई बार एग्जाम में यह क्वेश्चन आ चुका है कि भारत का सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? तो भारत रत्न। भारत रत्न भारत का सर्वोच्च पुरस्कार है। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान को बनाने के लिए गठित संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे संविधान सभा के अध्यक्ष? तो श्री डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय फिल्म अभिनेता शत्रुघ्न सिन्हा किस राज्य से संबंधित हैं? तो शत्रुघ्न सिन्हा किस राज्य से संबंधित हैं? बिहार राज्य से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन है, अलीगढ़ किस उत्पाद के लिए मशहूर है? तो जो अलीगढ़ है वह किस उत्पाद उत्पाद के लिए मशहूर है? तो किसके लिए? ताले बनाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, किस अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय राज्य में विशाखापट्टनम बंदरगाह स्थित है? तो जो विशाखापट्टनम बंदरगाह है वह किस राज्य में स्थित है? तो आंध्र प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, हमारे सौर परिवार में कितने ग्रह हैं? तो सौर परिवार में कितने ग्रह हैं? तो आठ ग्रह हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय की डीजल इंजन विनिर्माण इकाई डीजल लोकोमोटिव वर्क्स कहाँ स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है यह? तो यह वाराणसी में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, बैसाखी त्योहार किस धर्म के लोग मनाते हैं? तो जो बैसाखी त्योहार है यह धर्म किस लोग, किस धर्म के लोग मनाते हैं? तो सिख धर्म के लोग मनाते हैं यह त्योहार। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के नासिक से कौन सी नदी निकलती है? तो कौन सी नदी निकलती है नासिक से? तो गोदावरी नदी निकलती है। अगला क्वेश्चन है, किस स्थान पर तेल रिफाइनरी कारखाना है? तो कहाँ पर है तेल रिफाइनरी कारखाना? तो बरौनी में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, किसके नेतृत्व में सत्रह सौ छिहत्तर में अमेरिका को स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी? तो जॉर्ज वाशिंगटन। किसके? जॉर्ज वाशिंगटन के नेतृत्व में अमेरिका को सत्रह सौ छिहत्तर में स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में किस तरह की पेड़ों में पत्तियाँ पाई जाती हैं? तो छोटी छोट राजस्थान में पेड़ों में छोटे पेड़ों में पत्तियाँ पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, अंजू अंजू बॉबी जॉर्ज से संबंधित हैं। तो किससे संबंधित हैं? एथलेटर सन से, एथलेटी लेटर सन से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सी रेखा विषुवत रेखा के समांतर है? तो कौन सी रेखा है? तो अक्षांश, अक्षांश रेखा विषुवत रेखा के समांतर है। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो जो प्लासी का युद्ध हुआ था तो वह कब हुआ था? तो सन सत्रह सौ संतानवे में हुआ था जो प्लासी का युद्ध हुआ था। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ संतानवे के विद्रोह में झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने किसके सहयोग से ग्वालियर में विद्रोह किया था? तो तात्या टोपे। किसके सहयोग से? तात्या टोपे की। अगला क्वेश्चन, अंतिम मुगल शासक बहादुर शाह जफर की मृत्यु कब हुई, कहाँ हुई थी? तो कहाँ पर हुई थी इनकी मृत्यु? तो रंगून में अंतिम मुगल शासक शासक बादशाह बहादुर शाह जफर की मृत्यु हुई थी। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जी की पत्नी का नाम क्या था? तो महात्मा गांधी जी की पत्नी का क्या नाम था? तो कस्तूरबा गांधी नाम था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक तो ए ओ ह्यूम थे। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। तो कौन थे स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल? तो श्री सी राजगोपालाचारी थे। अगला क्वेश्चन है, प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की थी? तो जो प्रार्थना समाज है इसकी स्थापना किसने की थी? तो आत्माराम पांडुरंग ने प्रार्थना समाज की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, चोल प्रशासन की मुख्य विशेषता क्या थी? तो जो चोल प्रशासन था उसकी मुख्य विशेषता क्या थी? तो ग्रामीण स्वायत्तता थी मुख्य विशेषता। अगला क्वेश्चन है, रेशम के कीड़े का भोज्य पदार्थ क्या है? तो सहतूत की पत्ती क्या है? सहतूत की पत्ती है। अगला क्वेश्चन है, किस शासक ने ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण कराया था? तो किसने करवाया था? शेरशाह सूरी ने इस रोड का निर्माण करवाया था। किस स्थान पर सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है? लोथल। लोथल में सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह स्थित है। अगला क्वेश्चन है, पूर्वोत्तर राज्य में सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो कौन सा है पूर्वोत्तर राज्य में सबसे बड़ा राज्य? तो अरुणाचल प्रदेश है। अगला क्वेश्चन है, चीन असम के किस दिशा में स्थित है? तो उत्तर दिशा में स्थित है असम के। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश अतिरिक्त भारत का कौन सा राज्य सात राज्यों की सीमा को स्पर्श करती है? तो असम। असम सात राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है। अगला क्वेश्चन है, कंचनगंगा पर्वत शिखर कहाँ स्थित है? तो यह कहाँ पर स्थित है कंचनगंगा पर्वत शिखर? तो यह सिक्किम में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य से सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है? तो सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह बुध ग्रह है। कौन सा है? बुध ग्रह है। अगला क्वेश्चन है, पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो कहाँ पर है? माली गांव में। कहाँ पर? माली गांव में है पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे का मुख्यालय। घरेलू उपयोग में पाए जाने वाली चीनी में पाया जाता है। तो क्या पाया जाता है घरेलू उपयोग में लाई जाने वाली चीनी में क्या पाया जाता है? तो सुक्रोज, सुक्रोज पाया जाता है। प्रथम भारतीय फिल्म राजा हरिश्चंद्र के निर्माता कौन थे? तो कौन थे? दादा साहेब फाल्के थे। अगला क्वेश्चन है, असम के कौन से व्यक्ति भारत के राष्ट्रपति रह चुके हैं? तो फखरुद्दीन अली अहमद भारत के राष्ट्रपति रह चुके हैं, असम के हैं। और अगला क्वेश्चन है, पुस्तक वार एंड पीस लेखक हैं। तो इसके लेखक कौन हैं? लियो टाल टाल्स टॉय। कौन से हैं? कौन है? लियो टाल्स टॉय हैं इस पुस्तक के लेखक। अगला क्वेश्चन है, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो कौन करता है मुख्य आयुक्त चुनाव आयुक्त की नियुक्ति? तो राष्ट्रपति करते हैं। ये मेरे वतन के लोगों देशभक्ति गीत किसने गाया है? तो यह प्रदीप ने गाया है। किसने? प्रदीप ने। अगला क्वेश्चन है, वायु का दबाव किसके कारण होता है? तो जो वायु का दबाव होता है वह किसके कारण होता है? तो यह घनत्व के कारण होता है। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडलीय दाब मापने का पैमाना है। तो जो वायुमंडलीय दाब होता है तो उसको किस चीज़ से मापा जाता है? तो बैरोमीटर से उसको मापा जाता है। अगला क्वेश्चन है, अमीबा में कुल कितने सेल कोशिका होती हैं? तो किसने कितनी होती हैं अमीबा में? तो एक कोशिका होती है। अगला क्वेश्चन है, नागालैंड भारत का विधिवत राज्य कब बना? तो कब बनाया था बना था? तो सन उन्नीस सौ तिरसठ में नागालैंड भारत का विधिवत राज्य बना। अगला क्वेश्चन है, उत्तर पूर्व सीमांत रेलवे में सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है तो कौन सा है? मालीगांव। कौन सा है? मालीगांव। अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल करता है। अगला क्वेश्चन है, रेफ्रिजरेटर में कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? तो कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? फ्रीऑन, फ्रीऑन गैस प्रयुक्त की जाती है। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन की खोज करता कौन थे? तो इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जे जे थॉमसन ने की थी। किसने? जे जे थॉमसन ने। अगला क्वेश्चन है, असमिया भाषा में मुद्रित प्रथम पुस्तक के लेखक कौन थे? तो कौन थे? तो आत्माराम शर्मा थे। कौन थे? आत्माराम शर्मा। अगला क्वेश्चन है, रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत के राष्ट्रीय गान के अलावा एक और किस देश का राष्ट्रीय गान लिखा है? तो किस देश का राष्ट्रीय गान लिखा है? तो बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लिखा है भारत के अलावा। अगला क्वेश्चन है, हीटर के तार किस चीज़ के बने होते हैं? तो जो हीटर के तार बने होते हैं तो वह किस चीज़ के बने होते हैं? तो नाइक्रोम के बने होते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा पेड़ है जिसमें लकड़ी नहीं होती है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो केले का पेड़, केले का पेड़ होता है उसमें बनी होती है। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली असम के किस राज्य में स्थित है? तो किस राज्य में? पातालपुरी में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि की चाल अधिकतम किस में होती है? तो जो ध्वनि की चाल होती है वह अधिकतम किस में होती है? तो स्टील में होती है। अगला क्वेश्चन है, किसे भविष्य की धातु कहा जाता है? तो जो टाइटेनियम है, टाइटेनियम को भविष्य की धातु कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा तत्व स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है? तो सल्फर। कौन सा है? सल्फर। अगला क्वेश्चन है, मंदिरों की पूर्णभूमि भारत के किस राज्य को कहा जाता है? तो मंदिरों की पूर्णभूमि तमिलनाडु को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो कौन थे महाराष्ट्र के प्रथम मुख्यमंत्री? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वाई बी चौहान। कौन थे? वाई बी चौहान। अगला क्वेश्चन है, भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद को कहा जाता है। किसको कहा जाता है भारत का मैनचेस्टर? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो अहमदाबाद को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत को किस तिथि को एक गणराज्य घोषित किया गया? तो किस तिथि को भारत को एक गणराज्य के रूप में घोषित किया गया? तो 26 जनवरी 1950 को घोषित किया गया। अगला क्वेश्चन है, खजुराहो की मंदिर कहाँ स्थित हैं? तो जो खजुराहो की मंदिर हैं वह कहाँ पर स्थित हैं? तो वह मध्य प्रदेश में स्थित हैं। अगला क्वेश्चन है, हवा महल कहाँ स्थित है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हवा महल कहाँ पर स्थित है? तो हवा महल जयपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, बड़ा इमाम बाड़ा कहाँ स्थित है? तो जो बड़ा इमाम बाड़ा है वह कहाँ पर स्थित है? तो यह लखनऊ में स्थित है। चेतक घोड़ा किसके संबंध, किससे संबंधित है? तो जो चेतक तो महाराणा प्रताप से है। तो और क्वेश्चन ऐसा भी आ जाता है कि महाराणा प्रताप सिंह के घोड़े का क्या नाम था? तो चेतक नाम था। अगला क्वेश्चन है, बीजागणित के क्षेत्र में अपने विशेष योगदान के लिए किसे जाना जाता है? तो किसे जाना जाता है बीजागणित के क्षेत्र में? तो भास्कर को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, सबसे पुराना वाद्य यंत्र कौन सा है? तो सबसे पुराना वाद्य यंत्र कौन सा है? तो वीणा। जो वीणा है वह सबसे पुराना वाद्य यंत्र है। अगला क्वेश्चन है, किस बृहत मंदिर की आरंभिक कल्पना तथा निर्माण सूर्य वर्मन द्वितीय के राज्यकाल में हुआ था? तो अंकोर वाट का मंदिर। कहाँ का मंदिर? अंकोर वाट का मंदिर का निर्माण हुआ था। अगला क्वेश्चन है, अमरावती बौद्ध स्तूप कहाँ है? तो जो अमरावती है वह कहाँ पर स्थित है? बौद्ध स्तूप कहाँ पर है? तो आंध्र प्रदेश में है। अगला क्वेश्चन है, सलहर की युद्ध में मुगल सेना को किसने हराया था? तो किसने हराया था? शिवाजी ने मुगल सेना को हराया था। कहाँ के युद्ध में? सलहर के युद्ध में। अगला क्वेश्चन है, भारत का अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर द्वितीय का मकबरा कहाँ स्थित है? तो रंग रंगून यंगून म्यांमार में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, आगरा की जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो शहजादी जहाँ आरा बेगम ने कहा करवाया था आगरा की जामा मस्जिद का निर्माण। अगला क्वेश्चन है, किस सिख गुरु ने फारसी भाषा में जफरनामा लिखा था? तो किसने लिखा था? गुरु गोविंद सिंह ने लिखा था। अगला क्वेश्चन है, गुरु नानक का जीवन परिचय किस सिख गुरु ने लिखा था? तो किस सिख गुरु ने लिखा था? गुरु अर्जुन देव ने लिखा था। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी की मृत्यु कब हुई थी? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 12 अप्रैल 1680 को शिवाजी की मृत्यु हुई थी। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर की पत्नी नूर जहां का वास्तविक नाम क्या है? तो जहांगीर की पत्नी नूर जहां, इनका वास्तविक नाम क्या है? तो मेहरू निसा। क्या है? मेहरू निसा है इनका वास्तविक नाम। अगला क्वेश्चन है, गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की नींव कब डाली थी? तो जो खालसा पंथ है इसकी नींव गुरु गोविंद सिंह ने कब डाली थी? तो सन उन्नीस सौ सन सॉरी सन सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में डाली थी। सन सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में डाली थी। अगला क्वेश्चन है, काकोरी ट्रेन डकैती के नायक कौन थे? तो कौन थे डकैती के नायक? तो राम प्रसाद बिस्मिल। अगला क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? तो जो जलियांवाला बाग में जो कांड हुआ था गोली चलाने का, तो उसमें आदेश किसने दिया था? तो जनरल ओडायर ने आदेश दिया था। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किस राष्ट्रपिता किसने कहा? तो किसने कहा था? तो सुभाष चंद्र बोस ने। किसने? सुभाष चंद्र बोस ने। अगला क्वेश्चन है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को भारत ने अपनी आज़ादी का पहला जश्न कहाँ मनाया था? तो कहाँ पर मनाया था? तो कोलकाता में मनाया था। अगला क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान के बीच विभाजन किस योजना के तहत हुआ था? तो किस योजना के तहत हुआ था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो माउंटबेटन योजना के तहत विभाजन हुआ था। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी की हत्या कब और किसने की थी? तो 30 जनवरी 1948 ईस्वी को और नाथूराम ने की थी महात्मा गांधी जी की हत्या। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन था? तो कौन था? सी राजगोपालाचारी थे। अगला क्वेश्चन, दांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तय करके नमक कानून तोड़ने, नमक कानून का विरोध किया था? तो कितनी दूरी तय की थी? तो तीन सौ पचासी किलोमीटर दूरी तय की थी। अगला क्वेश्चन, भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अनेक बार एग्जाम में भी यह क्वेश्चन आ चुका है कि भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? तो 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ हुआ। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो भगत सिंह। भगत सिंह ने इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया। अगला क्वेश्चन है, अर्धनगन अर्धनगन फकीर महात्मा गांधी को किसने कहा था? तो चर्चिल ने। किसने? चर्चिल ने। अगला क्वेश्चन है, सबसे बड़ी आंखें किस स्तनधारी प्राणी की होती हैं? तो किसकी होती हैं? हिरण की सबसे बड़ी आंखें होती हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे पुराना संयुक्त स्टॉक बैंक कौन सा है? तो कौन सा है स्टॉक बैंक? तो इलाहाबाद बैंक है। स्वतंत्रता सेनानी डॉक्टर भोगराज भोगराजू पट्टाभी सीतारामैया द्वारा स्थापित बैंक कौन सा है? आंध्रा बैंक है। कौन सा बैंक है? आंध्रा बैंक। अगला क्वेश्चन, विदेश में शाखा खोलने वाला पहला बैंक है तो कौन सा है? बैंक ऑफ इंडिया लंदन 1946 में पहली विदेश में पहली शाखा खोलने वाला बैंक। अगला क्वेश्चन है, पहला बैंक जिसकी शाखा को आईएसओ 9002 प्रमाण पत्र प्राप्त हुए हुआ है तो कौन सा? केनरा बैंक। कौन सा है? केनरा बैंक। अगला क्वेश्चन है, 2011 में जिस बैंक ने सौ साल पूरे होने के उपलक्ष्य में डाक विभाग ने एक स्मारक डाक टिकट जारी किया है? तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। कौन सा बैंक है? Central bank of India. अगला क्वेश्चन ला, लाला लाजपत राय के प्रयासों पर गठित बैंक कौन सा है? तो कौन सा बैंक है गठित बैंक? लाला लाजपत राय के प्रयासों पर पंजाब नेशनल बैंक। कौन सा है? Punjab national bank. अगला क्वेश्चन है, दो राष्ट्रीयकृत बैंकों के विलय का एकमात्र उदाहरण है। तो कौन सा है? पंजाब नेशनल बैंक और न्यू बैंक ऑफ इंडिया। अगला क्वेश्चन है, सन 1919 में जिस बैंक का उद्घाटन महात्मा गांधी द्वारा किया गया था, तो कौन सा बैंक था? यूनियन बैंक ऑफ इंडिया था, जिस जिसका उद्घाटन महात्मा गांधी जी ने किया था। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीयकृत बैंकों में सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? तो कौन सा है राष्ट्रीयकृत बैंकों में सबसे बड़ा बैंक? तो पंजाब नेशनल बैंक है। अगला क्वेश्चन, एटीएम का पूर्ण विस्तार क्या है? तो एटीएम का पूर्ण विस्तार ऑटोमेटिक टेलर मशीन। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अनेक बार एग्जाम में भी यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि एटीएम का पूर्ण नाम क्या है। तो फुल फॉर्म क्या है एटीएम का? Automatic teller machine. तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियो को शेयर करें और हमें कमेंट करके बताएं कि हमें आपका वीडियो कैसा लगा और ऐसे वीडियो हम और अपलोड करते रहेंगे। आप बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद।